अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं बनाने जा रही हूँ आज एक ऐसी मिठाई जिसमें ना दूध का इस्तेमाल हुआ है ना चीनी का। तो आप भी देखिए ये मिठाई कैसे बनती है। और मैं बता दूँ आपको, ये मिठाई जितनी टेस्टी होती है उतनी ही हेल्दी होती है। तो चलिए मैं बताती हूँ, ये मिठाई मैं बना रही हूँ खजूर से और इसमें बिल्कुल भी चीनी ऐड नहीं करूँगी मैं, क्योंकि खजूर में क्या होता है कि नेचुरल शुगर होता है जिससे वो मीठा रहता है, तो इसलिए मैं चीनी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करूँगी। तो चलिए इस तरह से मैंने खजूर को बीज निकाल के रख लिया था। अब इसको मैं धीमी आंच पर इसको चम्मच से चलाते हुए मेल्ट करूँगी। और सब पहले मैं मेल्ट करने से पहले मैं इसमें ये देखिए देसी घी ऐड कर रही हूँ। इस तरह से देसी घी हल्का सा हम ऐड कर लेंगे। उसके बाद इसको चलाते हुए हम अच्छे से इसको मेल्ट कराएंगे। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं आपको कि खजूर को क्या है ना, आप फ्रिज में रख के तुरंत इस तरह से मेल्ट मत करिएगा, कुछ देर बाहर छोड़ दीजिएगा ताकि वो सॉफ्ट हो जाए और आसानी से मेल्ट हो जाए। नहीं तो फ्रिज से डायरेक्ट निकालने के बाद ये आसानी से मेल्ट नहीं होते हैं, तो इनको पीसना पड़ता है। तो आप एक फ्रिज में ना रख के आप इसको कहीं ठंडी जगह बाहर ही रखें तो अच्छा होता है। खजूर जो है हमारे सॉफ्ट होते हैं। तो देखिए इस तरह से 10 से 15 मिनट के बाद जो हमारा खजूर है इस तरह से मेल्ट होके कितना अच्छा ये डो बन चुका है। तो बहुत ही सॉफ्ट सा डो तैयार हो गया हमारा खजूर का। तो इसको हम निकाल लेंगे, हल्का सा घी घी लगा के इसको चिकना कर लेंगे। ये देखिए हाथ में मैं घी लगा के इसको हल्का सा चिकना करूँगी और इसको हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और चलिए फ्रेंड इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं, इसको शेप देते हैं। आ, मैंने यहाँ पे बटर पेपर की जगह एक पेपर का इस्तेमाल किया, उसमें मैंने घी लगा लिया था। आप चाहें तो बटर पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस डो को मैंने इस पे रख के बेलन से अच्छे से बेल लिया है। और इसको और भी अच्छे से पतला बेलने के लिए अगर आपको बेलन में चिपक रहा है ये, तो आप इस तरह से प्लास्टिक रख कर भी बेल सकते हैं, इससे और आसानी से आप बेल लेंगे। तो देखिए जितना पतला हो सकता है मैंने इस तरह से बेल लिया है। देखिए इस तरह से अच्छे से हम बेलन से इसको बेल लेंगे। फ्रेंड्स ये मिठाई इतनी अच्छी होती है कि बच्चे बड़े सब इसको शौक़ से खाते हैं। आप मेहमानों के सामने भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी मिठाई ये बन के तैयार होती है खजूर की।
घर में बच्चे भी खजूर नहीं खाना चाहते हैं तो इस तरह आप उन्हें बना कर दें तो वो ज़रूर खाएंगे। तो चलिए इसकी फिलिंग तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स, पिस्ता, बादाम और ये इलायची पाउडर मिक्स करके रख लिया है। और यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ एक से दो चम्मच शहद। शहद इसलिए डाल रही हूँ कि हल्का सा ये जो ड्राई फ्रूट है हमारे इसमें स्वीटनेस आ जाए और जो ड्राई फ्रूट है हमारे बिखरे नहीं स्टफिंग करते वक्त, इसलिए मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। तो चलिए स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है। अब जो ये बेल के हमने बेस तैयार किया था, इसके बीच में सेंटर में हम ये सारे ड्राई फ्रूट की फिलिंग हम डाल देंगे और इसको आराम से आपको फोल्ड करना है, इसको रोल बनाना है अच्छे से। तो बहुत ही आ, आराम से इसको आप कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इसको आप कोई सा भी शेप दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप ये रोल का ही शेप दें, आप बर्फ़ी का भी शेप दे सकते हैं, आप इसका लड्डू भी बना सकते हैं, किसी भी शेप में इसको बना लीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है ये। तो आपको जो भी शेप पसंद हो आप उस शेप में बना लें। मैं यहाँ पे रोल शेप दे रही हूँ इसको। तो इस तरह से हल्के हाथों से अच्छे से हम इसको रोल कर लेंगे। ये देखिए, हल्का सा प्रेस कर करके मैंने ना इसको एक रोल का शेप दे दिया है। और साइड से अगर ड्राई फ्रूट निकल रहे हैं तो आप फिर से उसको फिल कर दें अंदर डालकर। ये देखिए, कुछ इस तरीके से आपको रोल बना लेना है। तो देखिए, रोल हमारा बन चुका था। इसको मैं हल्का सा प्रेस करके खोल रही हूँ। अब आप अगर घी लगाएंगे अच्छे से तो ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं, आराम से ईज़िली निकल जाएगा ये। तो देखिए, रोल मेरा आसानी से निकल रहा है। ये देखिए, ये देखिए कितनी आसानी से ये निकल गया है। अब साइड का जो पोर्शन है, दोनों साइड आप इसको अच्छे से आ, अंदर की तरफ करके दबा के प्रेस करके ना अच्छे से इसको चिकना कर ले, ताकि जो हमारा जो ड्राई फ्रूट है वो निकले नहीं। इसको अच्छे से दोनों साइड को हमें पैक कर लेना है। और जो भी ड्राई फ्रूट आपके बिखर रहे हैं आप उसमें स्टफिंग में डाल दें और इसको इस तरह से पैक कर लें। तो देखिए, बिल्कुल हमारा बन के रोल तैयार है। अब बस इसको कटिंग करना है। और आप एक घंटा अगर इसको फ्रिज में रख लेना तो ये बहुत ही आसानी से कट जाता है। लेकिन मुझे आपको यहाँ पे शेयर करना है, दिखाना है, इसलिए मैं इसको अभी आपको काट के भी दिखाती हूँ। इस वक्त भी ये कट जाता है, लेकिन अगर आप फ्रिज में रख दें इसको एक घंटा के लिए तो बहुत ही आसानी से इसका शेप कट जाता है। तो चलिए इसको मैं आपको कट करके दिखाती हूँ।
ये देखिए इस तरह से ये आसानी से कितना ईज़िली ये कट जा रहा है, ये देखिए। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी आसानी से ये मिठाई बनकर तैयार हो गई है खजूर की। और यकीन मानिए ये जितना देखने में अच्छा लग रहा है उतना ही खाने में भी बिल्कुल अच्छा है। आप मेहमानों के सामने सर्व करिए, उन्हें बहुत ही पसंद आएगा। बच्चों को दीजिए, बच्चों को तो बहुत ही पसंद आने वाला है और ये हेल्दी भी होता है। तो ये आप ज़रूर बनाकर ट्राई करें खजूर की मिठाई। तो फ्रेंड्स, देखा आपने किस तरह से बिना दूध और बिना चीनी के ये मिठाई बनकर तैयार हो गई है। इस मिठाई को डायबिटिक पेशेंट भी खा सकते हैं आसानी से, क्योंकि इसमें बिल्कुल शुगर नहीं है। तो ये मिठाई टेस्टी होने के साथ हेल्दी भी है, इसलिए आप इसको ज़रूर ट्राई करें। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये पसंद आई है तो इसको एक लाइक कर दीजिए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, और शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा। और मेरे चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ सके। तो चलती हूँ फ्रेंड, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।